है आपका हमारे चैनल पे जिसका नाम है Jaankari Matters. तो जैसा कि हमें पता है कि नियोजित शिक्षकों को राजकर्मी बनाने के लिए जो सरकार सक्षमता परीक्षा लेकर के आई है, उसका ऑनलाइन जो है फॉर्म वो भरा रहा है और पंद्रह तारीख तक भराएगा। लेकिन एक जिला ऐसा भी है जहाँ पे छः दिन में एक भी नियोजित शिक्षक ने सक्षमता परीक्षा का फॉर्म नहीं भरा है। तो चलिए जानते हैं उस जिले के बारे में और आखिर में क्यों नहीं भरा है ये भी जानते हैं। छः दिनों में एक भी नियोजित शिक्षक ने नहीं भरा सक्षमता परीक्षा का फॉर्म। ये है सिवान जिले से। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा नियोजित शिक्षकों को राजकर्मी का दर्जा देने के लिए सक्षमता परीक्षा के लिए फॉर्म भरने की तिथि जारी कर दी गई है। यह परीक्षा पर एक फरवरी से ही भरने का आदेश है, लेकिन अभी तक एक भी नियोजित शिक्षकों ने सक्षमता परीक्षा का फॉर्म नहीं भरा है, जबकि फॉर्म भरने की अंतिम तिथि पंद्रह फरवरी निश्चित है। शिक्षकों के फॉर्म नहीं भरे जाने की वजह से विभागीय अधिकारी भी अब चिंतित होने लगे हैं। इस संदर्भ में डीपीओ स्थापना अवधेश कुमार ने सभी प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखा है। कारण है कि अभी तक किसी भी प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी द्वारा सक्षमता परीक्षा से संबंधित फॉर्म को सत्यापन के लिए डीपीओ कार्यालय में नहीं भेजा गया, जबकि जिले के एक तीन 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 आठ नियोजित शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा में शामिल होना है, जबकि डीपीओ स्थापना द्वारा इकतीस जनवरी को अपने पत्रांक 288 के माध्यम से सभी प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी को निर्देश दिया गया था कि सक्षमता परीक्षा का विहित प्रपत्र में आवेदन, अभिलेख, अग्रसारण पत्र प्रतिदिन के आधार पर जमा करना है, लेकिन छः दिन बीत जाने के बावजूद एक भी आवेदन पत्र जमा नहीं किया गया है। पंद्रह अगस्त तक है आखिरी तिथि, फॉर्म भरने का शिक्षक कर रहे हैं विरोध। जैसा कि हमें पता है कि जो संगठन है वो विरोध इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये जो ती, तीन बार चांस वाला जो बात बोला गया है कि अगर पास नहीं करते हैं तो उनको जॉब से हटा दिया जाएगा, ऑनलाइन एग्ज़ाम लिया जाएगा, तीन ज़िले का नाम पोस्टिंग के लिए आपसे फॉर्म भरते समय ही ले लिया जाएगा, तो ये सब चीज़ का वो लोग विरोध कर रहे हैं, तो इसीलिए फॉर्म नहीं भरा रहा है। डीपीओ का डीपीओ को करना है अंतिम रूप से सबमिट। प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी के पास फॉर्म एचएम जाके जमा कर देंगे, तब वो हार्ड कॉपी डीपीओ के पास जमा करेंगे। डीपीओ अपने लॉगिन में जाएंगे, ऑनलाइन जो भरा हुआ फॉर्म है उसको चेक करेंगे, उसके बाद फाइनल सबमिट का काम डीपीओ सर का होगा। तो देखने वाली बात होगी कि पंद्रह तारीख तक लास्ट डेट है, तो उसके पहले फॉर्म भराता है कि नहीं, जो भी नियोजित शिक्षक संघ का जो भी डिमांड है वो पूरा होता है कि नहीं, ये देखने वाली बात होगी। तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा।